Hello friends and welcome to VFX vibe once again. So आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और आप लोगों में से बहुत लोगों ने मेरे को कमेंट करा था इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए। सो, बेसिकली uh, हम क्या करने वाले हैं, हम देखने वाले हैं कि एक ऐसी फुटेज जिसमें कंटिन्यूअसली लाइट फ्लिकर हो रही है या लाइट uh, की इंफॉर्मेशन चेंज हो रही है, उस फुटेज में किस तरीके से हम क्लीन अप कर सकते हैं या किसी भी एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं, इधर it is C जी और it is a matte paint और what ever. सो जी हाँ, आज का यही टॉपिक होने वाला है कि किस तरीके से हम लाइट FLICKERING वाले फुटेज में क्लीन अप कर सकते हैं या किसी भी एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं। So without any delay let's get started. So uh, यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं कि uh, यहाँ पे मैंने uh, कुछ चीज़ें ऐड करी हैं। जैसे uh, यहाँ पे अगर देखोगे तो सेम एक फ्रेम मैंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है एंड यहाँ पे कुछ चीज़ें क्लीन अप करी हुई हैं। सो बेसिकली दोनों चीज़ कवर करने की कोशिश करी है मैंने कि किस तरीके से आप क्लीन अप भी कर सकते हैं और किस तरीके से आप किसी एलिमेंट को ऐड भी कर सकते हैं। अगर मैं प्ले करके दिखाऊं सो, देखेंगे बहुत अच्छे तरीके से मेरा लाइट भी मैच हो रहा है और uh, मेरा मेरे सारे एलिमेंट्स भी प्रॉपर तरीके से मैच हो, हो रहे हैं। So let's see how we can do that. तो मैं सेपरेटली करता हूँ। एक मेरे पास फुटेज है जो नॉर्मल uh, बहुत ही फ्लैट है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। सो, थोड़ा सा मैंने कलर करेक्शन करके उसको कलर ग्रेड किया है ताकि थोड़ा कंट्रास्ट बिल्ड कर सकूं, और यहाँ पे मैंने ट्रैक करके अपना ट्रैकिंग यहाँ पे कर लिया है। तो आप चाहें तो ऑलरेडी आप प्लेनर ट्रैक कर सकते हैं, आप थ्री डी ट्रैक कर सकते हैं, what ever. मेरे को कॉर्नर पिन्स ज़्यादा अच्छे लगे क्योंकि लाइट FLICKERING हो रही है, तो might be chances are there कि आपका प्लेनर ट्रैक उतना अच्छे तरीके से काम नहीं करेगा, या थ्री डी ट्रैक भी कर सकते हो, it's totally up to you. So ऐसे सिचुएशन के लिए what we are going to do, firstly we are going to take a node called a curve node. ये बहुत ही बढ़िया टूल है, बहुत मल्टीपल यूजेस में हम uh, uh, लेते हैं इसको। सो बेसिकली Curve tool का क्या काम है, बेसिकली जो भी कलर uh, की इंफॉर्मेशन चेंज होती है या किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन चेंज होती है उसको ये रीड करता है। अगर मैं एक लेमन टर्म में बताने की कोशिश करूँ तो इसमें आप देखेंगे तो चार पांच आपको टैब मिलेंगे, जिसमें बेसिकली Curve tool में आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शंस नहीं हैं। ऑटो क्रॉप, क्रॉप का ऑप्शन है, इंटेंसिटी डेटा या मैक्सिमम डेटा यहाँ पे, मैक्स लुमिनेंस डेटा यहाँ पे है। तो बहुत ही अभी बहुत डिटेल में नहीं देखने वाले हैं हम लोग। सो फिलहाल कुछ चीज़ें मैं बताता हूँ आपको कि क्या आपको ध्यान में रखना है। बेसिकली आपको ध्यान में रखना कि कोई भी एरिया जिसमें ल्यूमा के बेसिकली चेंजेस हो रहे हैं उसमें कोई एक वाइट पॉइंट हो। सो नॉर्मली क्या है, इसमें वाइट का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। जैसे सबसे वाइट मेरे को ये दिख रहा है जबकि ये ब्लू है। सो, अगर मैं यहाँ पे वाइट टेप वगैरह ऐड कर देता तो प्रोबेबली मेरे को ज़्यादा अच्छा रहता। सो बट फिलहाल इसी से काम चलाते हैं हम लोग।
And now I am going to restrict my area till here ताकि बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन ये कैप्चर ना करे। सो, जिस एरिया में मेरे को लाइट कैप्चर करनी है कि हाँ इस एरिया में किस तरीके से लाइट चेंज हो रही है, थोड़ा सा एरिया मैं रिस्ट्रिक्ट कर रहा हूँ। और एक चीज़ और करने की ज़रूरत है, अगर आपके कैमरे में मूवमेंट है, जैसे इसमें बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं है, बट अगर कैमरे में मूवमेंट है तो I will recommend you to first stabilize this thing. Stabilize करने से क्या होगा, आपका एक तो इंफॉर्मेशन चेंज uh, बहुत ज़्यादा नहीं होगा और पिक्सल्स की इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगी। अगर आपको पिक्सल्स की इंफॉर्मेशन भी uh, लेनी है तो वो भी कर सकते हैं, बट इस केस में uh, uh, मेरे को स्टेबलाइज करना ज़्यादा uh, अच्छा रहेगा for safer side. So I am going to stabilize this first. तो आप देखोगे तो मेरा फुटेज स्टेबलाइज हो चुका है, ताकि सिर्फ लूमा की चेंजेस बहुत प्रॉपर तरीके से ये कर सके। Now what I am going to do, I am just going to, I, I need average intensity. So what I am going to do, इसमें बहुत ऑप्शंस और भी मिलेंगे आपको, एवरेज इंटेंसिटी, एक्सपोजर डिफरेंस और मैक्स लूमा पिक्सल्स। तो आज हम जो देखेंगे वो एवरेज इंटेंसिटी देखेंगे, बाकी कोई भी चीज़ मैं चेंज नहीं कर रहा। अब आप ये चीज़ चेंज कर सकते हैं, फ्रेम फॉर बेस एवरेज 2 का 1 कर सकते हैं, तो थोड़ा अच्छा और इन्फॉर्मेशन मिलेगा आपको, बट जो भी बाय डिफॉल्ट है मैं उसी पे काम कर रहा हूँ। And I am just I am going to hit go. What will happen, it will analyze this area from uh, start to end. Now अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर मैं एवरेज इंटेंसिटी के डेटा में जाऊँ तो आपको इंटेंसिटी की इंफॉर्मेशन यहाँ पे चेंज होते हुए नजर आएगी। If you can see, see आपको दिखेगा कि रेड ग्रीन ब्लू में इंफॉर्मेशन चेंजेस हो रहे हैं और हर फ्रेम पे हो रहे हैं। Now we can use this data to do our work. So for first uh, example, what I'm going to do, suppose that मेरे को ये चाहिए, so I'm going to do uh, take a, a roto node and probably फटाफट से मैं uh, एक बेसिक रोटो कर देता हूँ। बहुत ज़्यादा मैं uh, रोटो पे ध्यान नहीं दूंगा और इसमें कुछ है भी नहीं, इसमें कुछ है भी नहीं करने को। And now I am going to take a node called merge. एक मर्ज ले लेते हैं क्योंकि जो भी आप काम करेंगे, sorry, hit M for merge and I am going to do this क्योंकि उस वाले एरिया को मेरे को कट करके बाहर निकालना है। So I am going to use mask from here and I am going to use plus, मतलब मर्ज कर देंगे हम लोग ए ओवर बी, राइट। सो उससे क्या होगा, आप बोलोगे कि सर इससे इसका क्या मतलब हुआ। सो, मैं बताता हूँ। जैसे मेरे को सपोज यहाँ पे नीचे लेके आना है, जैसे प्रीवियस एग्जांपल में देखा, तो मैं ट्रांसफॉर्म नोड लेता हूँ and probably I can hold shift and num lock का टू यूज करूंगा एंड प्रोबेबली मैं ऐसे नीचे लेके एडजस्ट कर सकता हूँ। बट the major problem क्या होगी, आप इसमें दो प्रॉब्लम होगी। देखो बहुत ज़्यादा मैं स्केलिंग पे भी ध्यान नहीं देता, थोड़ा स्केल कर सकते हैं बट I think ज़रूरत नहीं है for the sake of this example. Okay, so अभी वो लोग वाह तो मैच हो गया, बट ये मैच नहीं हुआ है। जैसे ही आप वो करोगे देखो क्या हुआ, आपका एक तो रोटो नहीं मैच हो रहा एंड प्रोबेबली आपका ट्रैकिंग भी मैच नहीं हो रहा। So what we can do now, so firstly before uh, uh, roto it out, I am going to take a node called frame hold. So I am going to use frame hold, and frame hold से क्या होगा, मैं जीरो नंबर फ्रेम पे इसको होल्ड कर लूंगा, मतलब एक सिंगल इमेज बन जाएगी, and then I can roto it out and then I can uh, uh, position uh, my stuff. तो उससे क्या होगा, बट अभी देखो क्या हुआ, अरे ये तो ट्रैकिंग भी मैच नहीं हो रही एंड कलर भी मैच नहीं हो रहा। सो फर्स्ट एक एक करके इंफॉर्मेशन देखते हैं कि एक एक करके क्या कर सकते हैं हम लोग। सबसे पहले हम ट्रैकिंग को मैच करेंगे। तो आपको पता है ऑलरेडी मैं ट्रैक करके यहाँ पर रखा हुआ है मैंने। तो this time I am going to use match move, probably match move baked, आप बेक्ड भी यूज कर सकते हैं या कनेक्टेड भी यूज कर सकते हैं, आप totally up to you. Now directly I am going to use this and now what will happen, automatically my uh, tracking will match. So uh, now major issue is, now two more issues are coming, like we are missing shadows and we are missing uh, color correction. तो normally uh, लोगों का ये रहता है कि यार मैनुअल uh, मेरे को एनिमेट करना पड़ेगा ग्रेड नोड, और बहुत प्रॉब्लम होती है। Sometime we have to do, but sometime it's not right और not perfect to do that. Frame by frame हम कलर करेक्शन एनिमेट नहीं कर सकते, करते हैं बहुत बार, but we have some other options as well. So colour match करने के पहले मैं शेडो मैच करना चाहूंगा, बहुत ही आसान है। I am going to use this and probably मैं uh, ये यूज़ करूंगा, थोड़ा सा फेदर बढ़ा दूंगा तो ऑलरेडी क्या होगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे फेदर बढ़ाने से मेरे को ऑटोमेटिकली शेडो मेरे को मिलने लगी है and I have to little fix it. So थोड़ा थोड़ा मैं सॉफ्ट एजेस ऐसे कर देता हूँ तो क्या होगा, शेडो वाला पार्ट अपना परफेक्टली मैच हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। नाउ सबसे मेजर प्रॉब्लम, किस तरीके से हम इस चीज को कलर करेक्ट कर सकते हैं। Now see, अब इस इंफॉर्मेशन को हम यूज करने वाले हैं जो हमने यहाँ पे एवरेज करी है। So here we have four options, right? So what I am going to do, I am going to take a grade node over here, right? और ग्रेड नोड में थोड़ी सी ट्रिक मैं आपको बताना चाहूंगा। Sometime what will happen, डायरेक्टली मैं बताता हूँ, जैसे uh, अगर डायरेक्टली मैं इस इंफॉर्मेशन को यहाँ पे मैं टू करता हूँ, डायरेक्टली मैं इस इंफॉर्मेशन को ग्रेड में अगर कॉपी करना चाहूँ तो इसके गेन में ध्यान रखना, इसके गेन में मैंने यहाँ पे इसका फोर यूनिट ऑन किया, इसके गेन में I can click and drag, so what will happen, ये मैच नहीं होगा, कलर इसका मैच नहीं होगा। अभी प्ले करके देखते हैं, ये थोड़ा मैच हो रहा है बट डार्क हो गया है। सो फर्स्ट फ्रेम पे ये मैच होना चाहिए, इसके एग्जैक्ट इंटेंसिटी मैच होनी चाहिए। तो what I am going to do, अब एक और चीज कर सकते हैं, इसके व्हाइट पॉइंट में सिर्फ एक फ्रेम के लिए आपको ये इंफॉर्मेशन सेट करनी पड़ेगी। So I am going to control C control V, देखना मैं एनिमेशन कॉपी पेस्ट नहीं कर रहा, मैं एक फ्रेम के लिए सिर्फ वो इंफॉर्मेशन कॉपी पेस्ट कर रहा हूं। जैसे ही मैंने, सॉरी, जैसे ही मैंने कॉपी पेस्ट किया, आप अगर ध्यान दोगे यहाँ पे तो मेरा ऑलमोस्ट मेरा ये मैच हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे को, राइट। सी, सो इस चीज का ध्यान रखेंगे आपको, आपको व्हाइट पॉइंट में एक फ्रेम का इंफॉर्मेशन, जो फर्स्ट फ्रेम अपने जो रेफरेंस फ्रेम है उससे आपने किया है, और बाकी एनिमेशन जो है आपने गेन में ऐड कर दिया। उससे क्या हुआ देखो, परफेक्टली मेरे को कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी और मेरा जो आ, फाइल है, जो मेरा कलर का वेरिएशन है, जो लूमा का वेरिएशन है, वो परफेक्टली मेरा मैच हो गया है। Isn't it cool? So अगर आपको लगता है कि नहीं यार यहाँ पे थोड़ा डार्क सा हो गया है, बहुत ज़्यादा पता नहीं क्या हो गया है, तो आप एक काम कर सकते हैं, इसके आगे एक ग्रेड और ले सकते हैं एंड थोड़ा सा इसका वाइट पॉइंट को एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट. जैसे मेरे को लग रहा है कि रेड में थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, तो in fact rather than doing this आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये कर सकते हैं एंड थोड़ा सा रेड की इंफॉर्मेशन यहाँ पे बढ़ा सकते हैं थोड़ा, सी ऑलमोस्ट लाइक दिस. और आप ग्रीन में भी जा सकते हैं, ग्रीन में थोड़ा बढ़ाने की ज़रूरत है, ऑलमोस्ट इतना। ब्लू में जा सकते हैं, अब ब्लू भी थोड़ा ठीक है बट बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। नाउ इट्स ऑल मैच्ड, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं प्ले करके देखूंगा तो परफेक्टली मेरा एवरीथिंग इज मैच्ड, कलर का वेरिएशन मैच, लूमा का variation match. Isn't it cool? Same technique हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। अगर आप बोलोगे सर अब इसमें मेरे को अगर Clean plate बनाना हुआ तो क्या करेंगे, सो उसमें भी सेम टेक्निक यूज करेंगे हम। सपोज that, अब मैं छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे ये मेरे को पैचेस दोनों क्लीन करने हैं तो I have to take roto paint node, right. Roto paint node कर लेने के बाद आपको पता है क्या करते हैं, हम लोग को क्लीन अप करना पड़ेगा। एंड क्लीन अप करने के लिए I am going to take clone node and थोड़ा सा बाहर डॉग की आवाज़ आ रही है, आप लोग थोड़ा सा अवॉइड करेंगे उस चीज़ को। थोड़ा सा मैं यहाँ पे क्लोन करता हूँ और before doing that I am going to use zero, hardness zero कर देंगे एंड जस्ट पेंट इट। बहुत ही छोटा सा एग्जाम्पल, कोई बहुत बड़ा एग्जाम्पल नहीं बता रहा मैं। And now I am going to take a node called frame hold again, और सिंगल फ्रेम मेरे को फ्रेम होल्ड करना पड़ेगा, फ्रेम होल्ड कर देता हूँ मैं। And after that I am going to do, I am going to take a roto node and फटाफट से ये वाला पार्ट रोटो कर लेता हूँ एंड ये वाला पार्ट रोटो कर लेता हूँ, राइट। फटाफट से, बहुत मैं टाइम वेस्ट नहीं कर रहा क्योंकि ऑलरेडी मैं clean up वगैरह के लिए बहुत सारे ट्यूटोरियल बना चुका हूँ, तो वो clean up कर सकते हैं आप उस तरीके से। और बाकी जो कलर वेरिएशन का होगा आप इस तरीके से, ये बहुत ही इंडस्ट्री में यूज़ होने वाली टेक्निक है, आप बिल्कुल इसको यूज़ कर सकते हैं। और बहुत लोगों ने पूछा भी था मेरे से इनफैक्ट कि कलर वेरिएशन को कैसे करेंगे। सो यहाँ पे I am going to do mask probably, और मास्क को सेम वे हम यहाँ पे भी क्या करेंगे, हम इसके पहले मर्ज कर देंगे। तो आप सेम वे होगा क्या यहाँ पे, आ, ये इसका ट्रैकिंग मैच नहीं होगा, ऑब्वियस इसका ट्रैकिंग मैच नहीं होगा। देखो यहाँ पे इसका ट्रैकिंग मैच नहीं होगा। सो ट्रैकिंग मैच करने के लिए ऑब्वियस हम I am going to use this thing, control C control V, right. अभी क्या होगा, अभी ट्रैकिंग परफेक्टली मैच हो जाएगा, लेकिन कलर मैच नहीं हो रहा। तो सेम वे ये जो ग्रेड मैंने किया है सेम तरीके से यहाँ पे भी हम जाएंगे, सेम ग्रेड को कॉपी पेस्ट कर देंगे। सो क्या होगा, और यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे प्रॉब्लम होने लगी है, तो आई गो here and यहाँ पे जाएंगे और थोड़ा सा सॉफ्ट कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ इट्स ऑल मैच्ड, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ आई कैन प्ले. बहुत ही क्विक और बहुत ही आसान तरीके से आपने देखा यहाँ पे कि किस तरीके से फ्लिकर करने वाले फुटेज को हमने अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया। थोड़ा सा यहाँ पे और वर्कआउट करूंगा मैं तो मेरा ऑलमोस्ट वो भी परफेक्टली मैच हो जाएगा। सो, ये बहुत ही यूज़फुल टेक्निक है गाइज। आप, आप, अ, सिर्फ, सिर्फ यही यूज़ नहीं है, और भी बहुत सारे यूजेस हैं, अ, अ, जो यूज़ कर सकते हैं हम इस टेक्निक को। मैं आ, बस शेयर करना था कि ये टेक्निक भी आप यूज़ करें clean up करने के लिए जहाँ पे लाइट flickering हो, और आ, ये तरीका ऑलमोस्ट हर जगह काम करता है। एंड now इसमें मैंने सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन बताया है यहाँ पे, एवरेज इंटेंसिटी। आप चाहें तो एक्सपोजर डिफरेंस भी कर सकते हैं, मैक्स लूमा पिक्सल्स भी कर सकते हैं। आप एक बार अपने एंड पे जाके ट्राई करें and probably you will get some different results, right. So उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और बहुत ही आपने यूनिक और नई टेक्निक सीखी होगी। और अगर आपने नई टेक्निक सीखी है तो आप इसको यूज़ करके अपने शोरील, अपने काम को और अच्छा बना सकते हैं। सो I think आज के लिए इतना काफ़ी रहेगा। एंड अगर आपको किसी भी रीज़न की वजह से मेरी वीडियो अच्छी लगी हो है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिना SUBSCRIBE किए हुए ना जाएं। With this said, this is VFX Vibe signing off. Have a good day.